ही गाइस वल्कम बैक टू मैं चैनल तो आज के इस फडिव में मैं आपको एक्स्प्लेइन करने वाली हूँ 2023 में यह बेंगाली मुवी चीनी 2 तो चलिए विदाओर वस्टिंग टाइम मुवी का एक्स्प्लेनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है चीनी नाम की लड़की से जो स्कूल में पढ़ती है एक्चुली चीनी काफी सदा शाय थी जिसकी वज़े से वो जादा किसी से बात नहीं करती थी और उसी वज़े से सबी लोग चीनी को इक्नौर करते थे ऐसे चीनी बड़ी हो गई और कॉलेट जाने लगी लेकिन यहाँ पर भी चीनी काफी सदा शाय थी लेकिन एक दिन एक लड़का आकर चीनी के साथ बात करता है यह देखकर चीनी समझ जाती है कि वो लड़का उसे पसंद करता है लेकिन कुछ दिनों बात चीनी उसी लड़के को किसी और लड़की के साथ देखती है और ये देखकर चीनी का दिल तूट जाता है वो काफी ज़दा रोती है और फिर डिसेड करती है कि वो अपने आपको चेंज करेगी अब इंट्रोवर्ट चीनी एक्स्ट्रोवर्ट बन गई थी और अब चीनी के बहुत सारे दोस्त भी थे जिसके बाद हम मिष्टी नाम की लेडी को देखते हैं जो अपना सामान पैक कर अपनी मा के घर आती है जैसे मिष्टी अपनी मा के घर आती है उसकी माँ उससे पूछती है कि अब वो कितने दिनों के लिए यहाँ पर आई है उन दोनों की बातों से बता चलता है जैसे वो गर आया, मिश्टी ने उसे पूछा कि अगर वो लेट आने वाला था तो उसने मिश्टी को क्यों नहीं बताया। जिस पर सुबोत कहता है कि उसने ऐसा इसले किया ताकि मिश्टी को लड़ने का एक और टॉपिक मिल जाए। अब ये बात सुनकर मिश्टी को काफी बूरा लगता है और वो भी सुबोत के साथ लड़ने लगती है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि आजकल मिश्टी और सुबोत की चोटी चोटी बातों पर लड़ाई होती है। साथी मिश्टी अपने बच्चों से भी काफी परेशान थी क्योंकि उसकी एक बेटी है जिसका पड़ाई पर जादा धाण नहीं था और जो बेटा है वो जॉब करता है और वो भी अपनी मा के साथ जादा बात नहीं करता। actually मिष्टी अपने बच्चों के साथ काफी स्टिक थी, जिसकी वज़े से उसकी बच्चे उसके साथ जादा बात नहीं करते थे, और इसी बात का frustration मिष्टी कहीं न कई सुबोद पर भी निकाला करती थी, इसी वज़े से दोनों में छगड़े होते थे, और इस बार में बुद की इसाइड ले रही थी। वो लोग ये सारी बाते करी रहे थे कि तब ही वहाँ पर चीनी आती हैं। मिष्टी की मा मिष्टी को बताती है कि चीनी उनकी नहीं किरायदार है। लेकिन मिष्टी को चीनी बिल्कुल भी पसंद नहीं आती क्योंकि चीनी के कपड़े काफी छोटे थे और ये देखकर मिश्ट्री को वो जरा भी अच्छी नहीं लगती साथ ही उनकी मेर बताती है कि चीनी के कई सारे दोस्त है रोजा लग लग लड़का चीनी को घर छोड़ने आता है जिसके बाद हम चीनी को देखते हैं जो एक लड़के के साथ डेट पर गई थी लेकिन वो लड़का चीनी को प्रपोस करता है जिस पर चीनी कहती है कि वो डेट तो कर सकती है लेकिन वो रिलेशन्शिप में नहीं आ सकती एक्चुली चीनी को किसी बात का डर था वो sleeping pill खाकर सोचा है अब ये बात सुनकर मिष्टी को गुस्सा आता है क्योंकि उसका कहना था कि चीनी कौन होती है उसे advice देने वाली तो चीनी उससे कहती है कि मिष्टी जिसके बारे में सोच कर इतना परिशान हो रही है वो अपने कर में आराम से सो रहा होगा इसलिए मिष्टी को भी सोच रहा चाहिए ना कि ये सब ड्रामे करने चाहिए ये बोल कर चीनी वहाँ से चली चाती है अब दूसरे दिन चीनी जब जॉगिंग से वापस आती है तो फिर से उसकी मिष्टी के साथ थोड़ी बहस होचाती है जहाँ पर मिष्टी का कहना था कि चीनी को पूरे कपड़े पहनने चाहिए अब ये बात सुनकर चीनी मुस्कुराती है और उसे भी कुछ बाते सुना देती है जिसके बात मिष्टी कहती है कि चीनी की मा ने उसे अच्छे संसकार नहीं दिये जिस पर चीनी कहती है कि जब वो चार सार की थी तब है उसकी मा ने काफी सारे स्लिपिंग पिल्स का लिए और वो उसे छुड़कर चली गई अब ये सुनकर मिष्टी को काफी बुरा लगता है कि उसे चीनी को ऐसा नहीं कहना चाहिए था जिसके बाद हम चीनी को देखते हैं जो अपने ओफिस गई थी एक्चली चीनी एक स्टाइलिस्ट है और वो एक नहीं सारी डिजाइन कर रहे थी लेकिन उसके बॉस को उसका काम बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा था जिसकी वज़े से चीनी काफी परेशान थी जिसके बाद हम सैमी नाम के लड़की को देखते हैं जो अपनी गल्ट्रेंट मौसमी के वज़े से काफी परेशान था एक्चुली सैमी मौसमी से बहुत प्यार करता था लेकिन वो उसे बहुत ज़दा गरांटेड ले रही थी जब भी वो उसे कॉल करता वो उसके साथ बात नहीं करती जब उसे पैसे चाहिए होते तब भी वो उसके साथ बात करती थी जिसकी वज़े से सामी काफी टेंशन में था और वो इस बारे में अपने दोस्त को बताता है तो वही सामी के दोस्त का यही कहना था कि सामी को ब्रेक अप करना चाहिए लेकिन सामी मौसमी से इतना प्यार करता था कि वो उसे चोड़ नहीं पा रहा था अब रात को जब चीनी काम कर रही थी तब ही उसके पास मिश्टी आती है मिश्टी अब चीनी को पसंद करने लगी थी इसलिए वो उसे सारी बाते पताने लगती है Actually मिश्टी को शक था कि सुबोत का किसी लड़की के साथ आफेर चल रहा है जिसकी वज़े से मिश्टी सुबोत पर बहुत सदा गुसा थी अब ये सब सुनने पर चीनी मिश्टी से कहती है कि उसे खुद को बदलना होगा उसे अपने हस्बर्ण और बच्चों को जाधा इंपोर्टस नहीं देना चाहिए सबसे पहले मिश्टी को ये भी याद रखना चाहिए कि उसकी खुद की भी कुछ लाइफ है इसलिए मिश्टी को अपनी लाइफ भी अपनी मर्जी से जीनी चाहिए इसलिए चीनी मिष्टी को जिम लेकर शादी है ताकि मिष्टी कुछ टाइम खुद के लिए भी निकाल सके लेकिन वहाँ जाने पर मिष्टी काफी जल्दी ठक गई थी जब वो दोनों जिम से वापस आ रहे थे तो मिष्टी उसे अपने और सुबोत के वारे में बताने लगती है कि किस तरह उन दोनों को प्यार हुआ और फिर उन्होंने शादी की शादी के बाद इतने सालों तक वो बहुत तदा खुश थे लेकिन आचानक उनका रिलेशन काफी बदल गया अब ये सब सुनने पर चीनी मिष्टी से कहती है कि उनका रिलेशन इसलिए बदल गया होगा क्यूंकि वो दोनों बदल चुके है चीनी मिष्टी से कहती है कि पहले मिष्टी अपने हस्बन के साथ मूवी देखने चाहती थी वो दोनों एक दुसरे के लिए वक्त निकालते थे लेकिन अब जिम्मेदारियों की वज़े से उन दोनों ने एक दुसरे के लिए वक्त निकालना ही बन कर दिया है और शायद इसी की वज़े से उनका रिलेशन ऐसा हो गया होका वो दोनों ये सब बाते करी रहे थे कि तबी मिश्टी देखती है कि सुबोत किसी लड़की के साथ बात कर रहा था और ये देखकर मिश्टी काफी गुस्सा हो जाती है वो सुबोत के पाशाकर उसे पूछने वाली थी लेकिन चीनी उसे रोक लेती है जिसके बाद वो देखती है कि सुबोत उस लड़की को हख करता है ये देखकर तो मिश्टी बहुत ज़दा गुस्सा हो गई थी लेकिन चीनी किसी तरह से उसे शांत करवाती है जिसके बाद वो मिष्टी को घर लेकर आती है और मिष्टी से कहती है कि अब वो उसका मेक और करेगी और मिष्टी को भी डेट पर जाना चाहिए और नए दोस्त बनाने चाहिए अब मिष्टी इसके लिए मना कर रही थी लेकिन चीनी और अपनी मा की कहने पर वो मान जाती है जिसके बाद चीनी मिष्टी का मेक और करती है और उसे एक आदमी के साथ डेट पर भेचती है लेकिन मिश्टी वहाँ पर काफी uncomfortable feel कर रही थी इसलिए वो बीच में से ही वहाँ से चली आती है जिसके बाद हम चीनी को देखते हैं जो अपने दोस्तों के साथ कैफे में बाते कर रही थी लेकिन तब ही वहाँ पर चीनी की कोई आंटी आती है और चीनी को बाते सुनाने लगती है कि किस तरह उन्होंने चीनी को बड़ा किया है और अब चीनी उन्हें call नहीं करती अब ये बाते सुनकर चीनी काफी uncomfortable feel करती है और वो अपने आंटी से कहती है कि वो यहाँ पर meeting के लिए आई है इसलिए ये बोलकर चीनी जाकर सैमी के पास बैट जाती है एक्चुली सैमी वहाँ पर मौसमी से मिलने आया था लेकिन मौसमी ने plan cancel कर दिया था जिसकी वज़े से सैमी काफी hurt था जैसे ही उसके पास चीनी आती है तो वो सैमी को सब कुछ बताती है कि जब तक उसके आंटी वहाँ से नहीं चाती वो यहाँ पर बैटना चाती है और सैमी भी इसके लिए मान चाता है जिसके बैस सैमी को मौसमी का call आता है और वो उसे पैसे मांग रही थी ये देखकर चीनी आवाज लगाने लगती है और मौसमी को शक होता है कि कहीं सैमी किसी लड़की के साथ डेट पर गया है और इसी बात पर वो सैमी के साथ लड़ने लगती है अब ये सब देखकर सैमी काफी शौक था क्योंकि चीनी ने इस तरह से बिएप किया था लेकिन चीनी उसे समझाती है कि वो बस मजाग कर रही थी जिसके बात चीनी उसे अपना नमबर देती है और उसे कहती है कि उसे जब भी कोई एड़वाईज चाहिए होगी वो उसे कॉल कर सकता है जिसके बाद हम मिश्टी के पती और उसके बेटी को देखते हैं जो मिश्टी की जानी की वज़े से काफी सदा परिशान थे वो जला हुआ खाना खा रहे थे क्योंकि अच्छा खाना उन्हें बनाना नहीं आता था सुबोध मिश्टी को कॉल भी खरता है लेकिन मिश्टी उसके साथ जादा बात नहीं करती ये देखकर सुबोध को काफी बुरा लगता है एच्छली सुबोध को लगा था कि इस बार भी मिश्टी अपने मा के घर कुछ दिनों के लिए जाएगी और वापस आ जाएगी लेकिन इस बार उनका चगड़ा काफी सदा सीरियस हो गया था तो वही हम मिश्टी को देखते हैं जो पूरी तरह से बदल रही थी वो चिनी के साथ बाहर घूमने चाहती और काफी सदा एंज्जॉय करती एक दिन हम चिनी को देखते हैं जो टैक्सी से कई पर आ जाती है लेकिन उसके पास कैश नहीं था इसलिए वो टैक्सी ड्राइवर को UPI पेमेंट करना चाहती थी लेकिन उस टैक्सी ड्राइवर को कैश चाहिए था इसलिए वो चिनी के साथ लड़ने लगता है अब तबी वहाँ पर सैमी आता है और टैक्सी वाले के पैसे दे देता है अब ये देखकर चीनी काफी खुश चलती है और वो Samy के साथ Flyhost करने लगती है यहाँ पर हमें पता चलता है कि चीनी Samy को पसंद करने लगी थी जिसके बार जब चीनी घर आती है तो उसकी पापा का उसे बार बार कॉल आ रहा था और चीनी उनके साथ ठीक से बात नहीं कर रही थी अब लिरिन चीनी अपने बापा से मिलने चाहती है क्योंकि उसके बापा ने उसे किसी डॉक्यूमेंट पर साइन करने के लिए बुलाया था वहाँ जब चीनी चाहती है तो उसके बापा अपने काम में ही बीजी थे एक्चुली चीनी जब 4 साल की थी तो उसकी मा का मिस्कारेश हो गया था जिसकी वज़े से उसकी मा डिप्लेशन में चली गई थी और वो काफी ज़दा टैबलेट्स ले रही थी उसकी मा को उसकी पापा के सहारे की जरूरत थी लेकिन तब चीनी के पापा का आफेर शुरू ह किया और उन्हें चीनी की मा पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया जिसकी वज़े से एक दिन चीनी की मा ने खुद को खतम कर लिया और चीनी की मा की डेथ के बाद उसके पापा ने तुरन दूसरी शादी कर ली जिसके बाद उन्हें एक बेटी हुई जिसका नाम उन्हें अब उसके पापा का पूरा ध्यान दिया की तरफ ही था और वो चीनी को बिल्कुल भी टाइम नहीं देते थे, उन्हें ये तक नहीं पता था कि चीनी क्या काम करती है, जिसकी वज़े से चीनी काफी आकेली पड़ गई थी, चीनी कहती है कि वो जिससे भी प्यार करती है, वो जो भी हो, मिश्टी उसका साथ कभी भी नहीं छोड़ेगी, जिसके बाद अगले दिन चीनी मिश्टी को अपने आफिस ले कर जाती है, और वहाँ पर मिश्टी उसकी सारे स्टाइलिंग में मदद करती है, और उसकी सारी उसके बास को बहुत पसंद आती है, ये देखकर च चला गया था, एक्चली चीनी हमेशा सारी को मौडरन में में स्टाइल करना चाहती थी, और यही बात उसके बास को पसंद नहीं आ रही थी, लेकिन मिश्टी की स्टाइल उसे बहुत पसंद आती है, जिससे चीनी रिलेक्स हो जाती है, जिसके बाद हम सैमी को देखते हैं, तब ही वो एक लड़के से टकराता है, वो लड़का सैमी के साथ लड़ने लगता है, लेकिन चीनी उसे शान करवाती है, जिसके बाद चीनी जाकर सैमी से बात करती है, तो सैमी उसे बताता है, कि वो बहुत जदा परेशान है, एक्चुली मौसमी कई दिनों से सैमी की कॉल receive नहीं कर रहे थी जिसकी वज़े से सैमी इतना ज़दा परिशान था लेकिन चीनी उसे कहती है कि सब कुछ टीक हो जाएगा जिसके बाद जब सैमी घर जाता है तब ही उसे मौसमी का कॉल आता है और वो उसे मिलने के लिए बुलाती है जब सैमी वहाँ पर जाता है, तो मौसमी उसे कहती है, यह वो किसी दूसरे रड़के को पसंद करने लगी है इसलिए वो सैमी के साथ नहीं रह सकती अब यह बाद सुनकर सैमी का दिल टूट जाता है, लेकिन वो मौसमी से कुछ भी नहीं कहता जिसके बार सैमी जब कराता है तो वो पहली बार चीनी को मेसेज करता है और चीनी भी उसे रिपलाई देने लगती है और दोनों की बादे शुरू हो जाती है अब कही न कहीं चीनी सैमी को पसंद करने लगी थी ये बार चीनी मिश्टी को भी बताती है और चीनी की बादे सु कर रहा था और कहीं ना कहीं वो भी चीनी को पसंद करने लगा था अब एक दिन चीनी सैमी को एक जगा मिलने के लिए बुलाती है उसकी बाते सुनकर सैमी समझ जाता है कि चीनी उसे अपने दिल की बात बताना चाहती है लेकिन जब सैमी वहाँ पर जाने के लिए तयार हो रह लेकर बाहर जाती है लेकिन सैमी का मन उसके साथ नहीं लग रहा था इसलिए वो मौसमी को बता देता है कि वो उससे प्यार नहीं करता यह बोलकर सैमी वहाँ से निकल जाता है तो वही हम चीनी को देखते हैं जो सैमी का इंतिजार कर रही थी लेकिन सैमी वहाँ पर नहीं आता तो उसे ऐसा लगता है कि सैमी उसे प्यार नहीं करता यसलिए चब वहाँ से जा रही थी तब ही वहाँ पर सैमी आता है और चीनी को बताता है कि वो उसे बहुत प्यार करता है अब ये सुरकर चीनी भी काभी एमोशनल हो जाती है और वो उसे हग करती है जिसके बाद हम मिश्टी को देखते हैं जो सुबस से मिलने गई थी दोनों मिलकर पुरानी बाते याद करने लगते हैं और यहीं सोचने लगते हैं कि उनका रिलेशन इतना बदल कैसे गया क्योंकि वो दोनों पहले एक दुसरे से बहुत जादा प्यार करते थे शायद वो प्यार आज भी उनके बीज में था बस थोड़े से हालात बदल गए थे यह देखकर मिश्टी की बेटी प्लान करती है कि वो उनकी अन्वरसरी सिल्ब्रेट करेगी इसलिए वो सब को एक जगह बुलाती है ताकि सब लोग मिले और ये सारा जगड़ा खतम हो जाए जब मिश्टी वहाँ पर सब के साथ मिल रही थी तब ही वहाँ पर उसका बेटा भी आता है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि सैमी एक्चुली मिष्टी का ही बेटा है और उसका नाम समर्थ है सैमी वहाँ पर चीनी को भी लेकर आया था और चीनी और मिष्टी जब एक दूसरे को देखती है तो वो काफी जदा शौक थी क्योंकि ना ही चीनी को पता था कि सैमी मिष्टी का बेटा है और ना ही मिष्टी जानती थी कि चीनी उसके बेटे से प्यार करती है अब ये सब देखकर मिष्टी काफी गुस्ता हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि चीनी ने उसे धोका दिया साथी मिष्टी को लग रहा था कि चीनी जैसे बाकी लड़कों को छोड़ देती है एक दिन उसके बेटे को भी छोड़ देगी अब इसी बात पर उन दोनों में लड़ाई हो जाती है और मिष्टी उनकी रिष्टे से मना कर देती है जिससे गुस्सा होकर चीनी वहाँ से चली जाती है जिसके बाद सैमी और चीनी दूसरे कर में शिफ्टों शाते हैं और साथ में रहने लगते हैं कुछ दिन ऐसे ही बीच आते हैं और आज चीनी की शादी थी जब वो शादी के लिए तयार हो रही थी तब है उसे मिश्टी की याद आती है इसलिए वो तुरंद मिश्टी के घर शादी है और उसे लड़ने लगती है कि भले वो अपने बेटी की शादी में ना आए लेकिन उसे चीनी की शादी में आना पड़ेगा अब इसी बातों पर दोनों लड़ने लगते हैं और एक साथ रोने भी लगते हैं चीनी मिश्टी को सौरी कहती है और मिश्टी भी उससे सौरी कहती है क्योंकि वो दोनों बले एक दूसरी से नारास थें, लेकिन उन दोनों में प्यार भी बहुत था, जिसके बाध मिश्टी उनके रिलेशन को एकसेट कर लेती है, और शादी के लिए माझ जाती है, वो चिनी को लेकर उसके पापा के घर आती है और उसके पापासे भी रिक्वेस्स करती है कि वो as a guest तो उनकी शादी में आ चाए, जिसके बाँ चिनी और सैमी की शाधी होने लगती है तब भी मिष्डी के पास सुबहत आता है और उसे माफी माँगता है सुबोद उसे बताता है कि देड़ साल पहले उसकी नौकरी चली गई थी जिसके बाद वो एक MLM कंपनी में जॉब करने लगा था वो ब्यूटी प्रोड़क्स बेचता है इसलिए वो अपने क्लाइंट से मिलता रहता है और इसे एक कलाइंट के साथ मिश्टी ने उसे देख लिया था और मिश्टी को लगा था कि शायद वो सुबोद की गल्फरेंट है अब ये सब सुनकर मिश्टी का भी शौक थी क्योंकि उसे पता ही नहीं था कि उसके हस्बन की चौप चली गई थी सुबोद उसे ये भी बताता है कि वो फाइनेशल क्राइसिस से गुजर रहा था और इसी वचे से वो मिश्टी को टाइम नहीं दे पा रहा था अब ये सब सुनकर मिश्टी भी समझ जाती है कि उसे भी सुबोद को समझना चाहिए था और वो दोनों ही एक दूसरे को माफ कर देते हैं जिसके बाद चीनी और सैमी की पिशाती हो जाती है और अब मिश्टी चीनी की सास बन गई थी लेकिन वो दोनों फैसला करते हैं कि वो दोनों हमेशा दोस्त बन कर रहेंगे और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है तो ये थी चीनी टू मूवी की स्टोरी अगर आपको इस मूवी की स्टोरी और मेरा एक्स्प्लेनेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कमेंशल सरूर करना और मेरी चैनलों को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना थैंक्स पॉचिंग वीडियो